गोरेला शेतर की सड़कों की हालत खस्ता हो चुकी है एक वर्ष पूर्व निविदा निकलने के बाद भी सड़क का निर्मान का कारिय अभी तक प्रारम नहीं हो सका जिसके चलते लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है सड़कों की हालत खराब होने से कई बार दुरगटनाय भी हो चुकी है लेकिन जन प्रतिनीधी एवं प्रशासन पूरी तरह से मूख दर्शक बना बैठा है दूसरी और नगर पंचायत अधिकारियों इवं जन प्रतिनीधियों के दवारा केंदर की सवच भारत मिशन की योचना को भी पलीता लगाया जा रहा है नगर पंचायत कारियाले में पीने वाला जल महीला प्रसाधान के पास रखा गया है जिसके आसपास फैली हुई गंदगी को देखकर अनुमान लगाया जा सकता है कि नगर पंचायत अपने ही कारियाले में स्वच्चता नहीं रख पा रही है नगर को स्वच कैसे रख पाएगी नगर पंचायत कारियाले से लगे हुए नई बस्टेंट जहां हमेशा गंदगी पसरी रहती है जगे जगे पर टूटी हुई शराब की बोतले डिस्पोजल गिलास एवं चारों तरफ गंदगी का अंबार नजर आता है इस बारे में मुख्य नगर पंचायत अधिकारी ने बताया कि सड़क की मरमत हितु निर्वाचन के पूर्व निविदाएं निकाली गई थी प्रंतु आपत्ती आ जाने के कारण निविदाएं निरस्त करनी पड़ी शिकायत की प्रशासन स्थर पर जाच चल रही है जाच पूरी होने पर फिर से निविदाएं निकाली जाएंगी और काम पूरा होगा दूसरी तरफ सच भारत मिशन के संबन में उन्होंने पीने के पानी को महिला प्रसाधान के पास रखा जाना गल्थ बताया उसे जल्द ही वहां से हटवाया जाएं बिलासपूर से सवाधाता संतोष नामदेव की रिपोट जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फाइनस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यू फो वेडिं, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवाद